यहां पर नेताजी सुभाशंद्र बोस के सहयोगी और आजाद हिंदु फौज के करनल हभीबुर रह्मान के बारे में भी आपको एक ऐसी जानकारी देंगे जिससे आप हैरान हो जाएंगे नेताजी सुभाशंद्र बोस आज कि किसी भी सूरत में भारत की आजादी चाहते थे और उन्होंने कभी भारत के विभाजन का समर्थन नहीं किया था तो पहली चीज जो आपको यहां समझनी है वो ये कि नेता जी सुबाश चंदर बोस भारत की आजादी चाहते थे लेकिन संयुक्त भारत की आजादी चाहते थे और वो विभाजन के खिलाफ थे यानि वो नहीं चाहते थे कि भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो जो कि अंग्रेज चाहते थे लेकिन नेता जी की मृत्यू के ठीक दो वर्षों के बाद जब भारत का बटवारा हुआ तब उन्हीं के सहयोगी जो विमान क्रेश के दोरान उनके साथ थे उस विमान में मौझूद थे और जिन्दा बच गए थे वही करनल हबीब الرह्मान ने भारत की जगा पाकिस्तान में रहने का फैसला किया यानि वो भारत छोड़कर पाकिस्तान चले गए इससे भी बड़ी बात ये है कि वो बटवारे के बाद पाकिस्तान की सेना में शामिल हो गए और मौझमद अली जिन्दा के सबसे कریबी सलाकार के तोर पर काम करने लगे और जम्मू कश्मीर का पाकिस्तान में विले करने के लिए जिन्दा ने उन्ही को महराजा हरी सिंग स साथ भारत की आजादी के लिए संगर्श कर रहे थे वही बटवारे के बाद जिन्ना के सबसे करीबी बन गए और इसके लावा आज किसी भी रिकॉर्ड में नेता जी के पार्थिव शरीर की कोई तस्वीर नहीं है और इसका कारण यह है कि करनल हवीबुर रहमान का यह कहना था कि उन्होंने जान बूज कर नेता जी के पार्थिव शरीर की कोई तस्वीर किसी को भी लेने नहीं दी क्योंकि मृत्यू के बाद उनका चेहरा काफी फूल चुका था काफी विकृत हो चुका था और वो नहीं चाहते थे कि यह चेहरा दुनिया देखे इसके लावा एक पुस्तक है जो वर्स 1978 में प्रकाशित हुई थी और इस पुस्तक का नाम है नेता जी डेड और अलाइव और इसे लिखा है समर गोहाने जो एक मौद मशूर लेखक भी हैं और दो बार सांसद भी रह चुके है इस पुस्तक के पेज नमबर 161 पर ये लिखा है कि करनल हबीबुर रह्मान ने नेता जी के मृत्यू से जुड़ी जो बातें बताई बाद में वो बातें सही नहीं थी उनमें विरूधा भास था और इसकी वज़े से उन पर कई बार सवाल उठे मैं आज आपको पढ़कर बताना चाहता हूँ कि उस पुस्तक में क्या लिखा है और बहुत महत्वून बातें उस पुस्तक में लिखी है मैं आज उस पुस्तक की कुछ एक कौपी में लेकर आया हूँ जो आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूँ देखिए इसमें क्या लिखाया, ध्यान से सुनिएगा आप Habibur Rahman said that only the upper part of Neta Ji's body was burnt and his head suffered a deep cut injury but the five Japanese, यानि जो पांच Habibur Rahman का कहना था कि Neta Ji का जो शरीर का उपर हिस्सा था वो जल चुका था और उनके सिर पर एक deep cut था सिर पर गहरी चोट आई थी लेकिन उसी विमान में जो पांच जापानी लोग मुझूद थे जापान सेना के जो वरिष्ट अधिकारी थे उनका ये कहना था His whole body was burnt to grey ash color यानि पूरी जो body थी वो जल चुकी थी और उसका रंग जो है वो grey ash राख जैसा हो गया था और नेता जी को कोई और इसके लावा चोट नहीं आई थी यानि नेता जी की शायद मृतियू जलने की वज़े से हुई ऐसा जापानी को कहना था All of them said Neta ji was brought completely naked to the hospital but Habibur firmly said no वो इससे इसमें अपना मद भेज जताते हैं ये हमारे शोद का विशह नहीं है कि Neta ji की जो body थी वो किस थिती में वहाँ पर लाई गई थी इसके बाद Habibur Rahman का कहना है कि hospital doctor performed an operation on Neta ji but the doctor himself denied it तो Habibur Rahman कह रहे है कि उनका operation किया गया, surgery की गई लेकिन जो doctor जिसका नाम उन्होंने लिया, बाद में उस doctor ने इससे इंकार कर दिया Habibur said that plane crashed exactly at 2.35 p.m. but the Japanese witnesses mentioned the time of crash as any time between 11 a.m. to 12.30 p.m. Neta ji was found most of the time in a state of coma in the hospital bed according to Habibur Rahman but doctor Yashimi found Neta ji in his senses all the time till he passed away Habibur Rahman कहते हैं कि वो coma में चले गए थे, लेकिन जो doctor है, जो ने उनका इलाज किया, वो ये दावा करते हैं कि वो पूरी तरह से होश में थे, जब तक उनकी मृत्य हुई, यानि Habibur Rahman जो बात कह रहे हैं और जो जापानी आई-विटनेस हैं जो बात कह रहे हैं, उनमें बह आय होकू, was it possible for Habibur Rahman to fail to remember the exact date of cremation? Within one month, after the date of alleged death of Netaji, Habibur Rahman gave out four different dates of cremation to four different agencies. तो यानि Habibur Rahman ने Netaji के अंतिम संसकार के बारे में अगले एक महीने में चार अलग-अलग agencies को चार अलग-अलग तिथियां बताई हैं, Habibur Rahman लगातार अपना बयान बदल रहे थे, तिथियां बदल रहे थे, समय बदल रहे थे, और जो तिथी समय और जो पूरा घटना कराम वो बता रहे थे, वो बाकी के चश्मदीद गवाओं की बातों से मेल नहीं खाता था. Habibur Rahman बाद में जिन्ना के सबसे करीबी सेयोगी बन गए, पाकिस्तान चले गए, और जिन्ना ने जब कश्मीर को हत्याने के लिए, कश्मीर के राजा हरी सिंग से बात करनी का जो पूरा प्रक्रिया थी वो शुरू की, तो जिन्ना ने अपने प्रतेनी के तोर पर इसी करन Habibur Rahman को पाकिस्तान की ओर से भेजा था, ये वो जानकारिया हैं जो आप तक शायद देश तक नहीं पहुंची थी, आज हम आपको बता रहे हैं